नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ElectronicWorld पे। जैसा कि आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो में देखा था किसी भी stabilizer में timer connection कैसे करते हैं, लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये आती है कि जो मैंने connection दिखाए थे वो छः तार के connection दिखाए थे और बाकी जो मेरे पास किट है और जो आप लोग लेके आते हैं इसमें होती है नौ तार, जैसे कि ये सामने आप लोग को दिख रही है अभी। तो इसके connection कैसे होते हैं, तो बहुत से भाई लोग ये connection नहीं कर पाते, तो मैं आप लोग को डिटेल में पूरा एक एक करके बता दूंगा कौन सी तार किस चीज़ की है और कौन सी तार इसकी कहाँ लगती है। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। बाकी हमारे पास ये किट है और ये इसकी आईसी का नंबर है जो कि आप देख सकते हैं, ईजी टू रिप्लेस है। बाकी ये दो प्रीसेट और एक ही हमें ट्रांजिस्टर मिलता है इसमें। ट्रांजिस्टर का मैं नंबर अगर आप लोग को बताऊं तो इसका नंबर है बी डी एक सौ उनतालीस, जो हमारा एम्पलीफायर में भी लगता है। ठीक है दोस्तों, अब बारी है इसमें connection की। तो सारे connection मैंने तार में लिख रखे हैं, जैसे कि आप लोग को ये दिख रहा है सामने, कौन सी तार किस चीज़ की है और कौन सी तार का क्या काम है। मैंने सब चीज़ का लिख रखा है, आप चाहो तो वीडियो को रोक के देख सकते हैं, जो कि आपको बाद में काम आएगा। ठीक है दोस्तों, अब बारी है इसके connection के बारे में बताने की। पहले इसको मैं निकाल लेता हूँ इसका कनेक्टर, फिर आपको बताता हूँ, जिससे कि आप लोग को आसानी रहेगी। तो पहले की हमारी जो दो तार हैं जो डायोड की तरफ से आ रही हैं इस तरफ से, ये वाली, और मैं आप लोग को इसमें भी दिखाता हूँ एक बार कनेक्टर में, ये भूरी वाली और काली वाली, ये हमारी 24 वोल्ट इन की है, यानी कि हमारी डीसी 24 वोल्ट, जिसमें कि आप एसी सप्लाई भी देके इसको लगा सकते हैं, क्योंकि आगे इसमें डायोड लगे हैं तो ये डीसी कर देगा अपने आप। तो ये तो हो गई हमारी पहले दो connection, इसमें आप कैसे भी लगा सकते हैं, ये अपने आप इसमें पॉजिटिव नेगेटिव बन जाएगा। तो ये होगा हमारे जो हमारे मेन सप्लाई देनी है इसके connection. बाकी अब इसमें तीसरी और चौथी और आठ नंबर की तार को एक कर लेते हैं हम, जो कि हमारी है एलईडी की। एलईडी की हमारी तीन तार इसलिए हैं, एक ग्राउंड है और दो पॉजिटिव हैं। जैसे कि हम दो इसमें एलईडी लगाते हैं, पहले तो हमारा ये एलईडी ऑन हो जाएगी एक कि हमारा stabilizer ऑन हो चुका है और किट में सप्लाई आ चुकी है। फिर दूसरी सप्लाई हमारी, दूसरी जो एलईडी होती है वो ऑन हो जाएगी, इसका मतलब हमारा timer ऑन हो गया, stabilizer हमारा काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी हो गई तीसरी, चौथी और आठवीं नंबर की तार, इसमें मैंने एलईडी लिख रखा है। अब बारी हमारी पाँच और छः नंबर की तार, जो कि हमारी पुश स्टार्ट बटन की होती है। जैसा कि आप लोग को अगर तुरंत इसको इंस्टेंट ऑन करना है अपना stabilizer को, तो ये वाले बटन में आप पुश बटन लगा सकते हैं, जिससे कि आपका stabilizer तुरंत ऑन हो जाएगा। और यहाँ पीछे से मैं गिन के दिखाता हूँ, तो ये हमारी गई है सीधा रेजिस्टेंस में, यहाँ से रेजिस्टेंस और सीधा आईसी में, यानी कि अगर आप इसको बटन ऑन करते हैं तो ये हमारी डायरेक्ट ऑन हो जाएगी बिना timer के। तो ये वाली मैंने connection बता दी कहाँ से निकलता है, आप लोग के मैं आगे पीछे होगा तो आप ये भी देख सकते हैं।
बाकी हमारी जो लास्ट की अभी दो तार बचती हैं, जैसा कि हमारी एक आठ नंबर की हमने छोड़ी थी, सात और नौ नंबर की हम लेंगे तार। तो ये हमारी डीसी चौबीस वोल्ट आउट है, यानी कि ये वाली लगती है हमारी रीलों में, ये ऐसे करके रीलों में लग जाती है और हमारी Relay काम करती हैं। जैसे ही हमारा timer ऑन होता है तो Relay connection ऑन कर देती है और आप लोग को stabilizer की आउटपुट मिलने लगती है। ठीक है, तो ये हमारे हो गए रीलों के connection और कौन सी हमारी डीसी आउटपुट रहती है। बाकी हमें दो इसमें प्रीसेट मिलते हैं, जो कि पहला वाला हमारा एक timer का और दूसरा वाला हमारा होता है set करने का कि इतने सेकंड पे हमें set ही रखना है इसको। बाकी हमारे पास Relay एक ये भी है और एक और Relay आती है जो कि आप छोटी Relay भी लगा सकते हैं। मैं दिखाता हूँ आप लोग को। ये है Relay, इसमें कुछ लिखा नहीं है, लेकिन ये भी हमारी 24 वोल्ट 25 एम्पियर की ही है। ये बस छोटी बड़ी का थोड़ा सा फ़र्क है, जैसे कि आप लोग को इसमें दिख रहा है 24 वोल्ट 25 एम्पियर की Relay है। बाकी मैंने आप लोग को इसके connection बता दिए, मैं एक बार फिर बताता हूँ। ये हमारी पहली दो तार है, ये वोल्टेज इनकी है, और तीसरी और चौथी और आठ नंबर की जो तीन तारें हमारी, ये हमारी एलईडी की हैं। फिर जो हमारी आती है पाँच और छः नंबर की तारें, ये होती है हमारी पुश बटन की, और हमारी होती है एक सात नंबर और एक नौ नंबर की, जो कि हमारी होती हैं डीसी आउटपुट यानी कि रीलो की। तो इस तरीके के कुछ इसके connection हैं, आप लोग को समझ में आ गए होंगे। बाकी इसमें जो ट्रांजिस्टर मिलता है हमें, मैं आप लोग को दिखाता हूँ ट्रांजिस्टर, जो वाला ट्रांजिस्टर है, इससे अगर आउटपुट निकल रहा है किसी भी तार का, तो वो आप लोग को इतना ध्यान रखना है कि वो आपकी रीलों की ही तार है। ऐसी मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें। जल्दी मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट video में।